क्या कहते हैं पति आपके?
वो कुड़नी कहते हैं मेरे से।
नहीं नहीं, आप रोइए मत मैया जी।
श्रीमन नारायण गुरु जी।
हाँ मैया, जय श्रीमन नारायण।
गुरु जी आप मेरा मार्गदर्शन करिए जी, मेरे को सफेद दाग है तो मेरा बहुत जीना मुश्किल हो रहा।
क्या हो गया?
जी मेरे को राम जी ने सफ़ेद दाग दिए तो इसकी वजह से बहुत जीना मुश्किल हो रहा। जो कुंवारे में मेरे गुरुजी थे तो गुरुजी ने एक आज्ञा दी थी कि तुम्हें भक्ति करना है तो अपने गृहस्थ में करो। तो हम अपनी गुरुजी की वही बात लेके चल रहे हैं। अब मेरी तीन बेटियां हैं, शादी के लायक हो गई हैं, तो मेरे पति ने जीवन मुश्किल कर दिया और मैं उनको भगवान मानती हूँ।
क्या कहते हैं पति आपके?
वो कुड़नी कहते हैं मेरे से।
नहीं नहीं, आप रोइए मत मैया जी, ये तो बीमारी है और एक समय पर ठीक भी हो जाती है। अच्छे से डॉक्टर,
गुरु जी अच्छा नहीं लगता, सब लोग तमाशा देखते हैं।
कोई बात नहीं मैया जी, शरीर के रंग में मत जाओ, शरीर तो चलता रहेगा, भगवान का चिंतन करो, भगवान में मन लगाओ। शरीर चमड़ी को क्या आप सजाएं, कोई बहुत सुंदर भी हो और भगवान का भक्त ना हो तो सुंदर चमड़ी का हम करेंगे भी क्या? चमड़ी को ना देखें, हम अपने मन को पवित्र करें और आप परेशान ना हो मैया जी।
गुरु जी राम ने मुझे बेटा नहीं दिया, मैंने गणेश जी का बेटा माने थे, मेरे गणेश जी आप बैठे हैं।
कोई बात नहीं, आप भगवान का चिंतन करते रहिए, भगवान आपके हैं और शरीर से आपका कोई संबंध नहीं है।
गुरु जी मेरी काली जी,
शरीर तो हमारा एक दिन यहीं जल जाएगा, चाहे गोरा हो चाहे काला हो। इसलिए
गुरु जी मेरी काली जी इष्ट है, मैं उन्हें बहुत मानती हूँ।
आपके पति आए हैं?
नहीं आए, वो अभी अगले महीने आए थे आपकी कंठी।
जब आए तो मेरी बात कराना आपके पति से, मैं आपके पति को समझाऊंगा। और किसी भी, देखो आपसे मेरी प्रार्थना है, किसी के रंग रूप को देख के ना कभी मजाक उड़ाना चाहिए ना हंसना चाहिए, क्योंकि ये सब ईश्वर का दिया हुआ है, है ना। और शरीर का कोई महत्व नहीं है भक्तों, शरीर तो एक दिन जलना ही है। आप सोने जैसी भी काया लेके प्रकट क्यों ना हो, लेकिन वो सोने जैसा सुंदर शरीर भी आग के हवाले ही होगा। इसलिए यह मन का महत्व है। कोई नहीं जानता कि मीरा देखने में कैसी थी, कोई नहीं जानता कि मीरा गोरी थी कि काली थी, बस मीरा का मन अच्छा था तो आज तक लोग जानते हैं। किसी के पास फोटो भी नहीं है मीरा की ओरिजिनल। कोई नहीं जानता कि झांसी की रानी का रूप रंग कैसा था, गोरी थी कि काली थी। कोई नहीं जानता कि रानी दुर्गावती कैसी थी। कोई नहीं जानता कि तुलसीदास जी कैसे थे, कबीरदास कैसे थे, सूरदास कैसे थे। लेकिन इन सबका मन अच्छा था, इसलिए मन को अच्छा करना है। शरीर तो ईश्वर ने जैसा दिया है वैसा ही रहेगा, हम कुछ नहीं कर सकते।